पिछले कितने समय से भारत में भी और विदेश के कॉरपोरेट सेक्टर में भी सिर्फ एक ही नाम की चर्चा है, adani. सवाल ये है कि इस पूरे एपिसोड में किसने किया क्या और किसके मन में है क्या। adani के मन में क्या है, गवर्नमेंट के मन में क्या है, मोदी जी के मन में क्या है, rahulgandhi के मन में क्या है, विपक्ष के मन में क्या है, sebi के मन में क्या है, sbi के मन में क्या है और lic के मन में क्या है, और इसमें से किसने क्या किया। आज हम इन सारे सवालों के जवाब एक गहरी psychoanalysis के जरिए जानने की कोशिश करेंगे। लेकिन इससे पहले कि मैं psychoanalysis चालू करूं, मैं आप लोगों से एक निवेदन करना चाहता हूं। हमारी जो चैनल है वो स्पिरिचुअलिटी और साइकोलॉजी की चैनल है, एक स्टैंडर्ड चैनल है। और कितने वर्षों से मैं सिर्फ स्पिरिचुअलिटी और साइकोलॉजी पे बोलता हूं। मुझे मन की, जीवन की पूरी पहचान है। मेरे सातों मन अपने टॉप पे एक्टिव हैं। सो साइकोलॉजी की और स्पिरिचुअलिटी की गहराइयों को मैं समझता हूं। जब आशाराम जी पहली बार गिरफ्तार हुए थे, उसके तीसरे दिन मैंने सोशल मीडिया पर चढ़ाया था कि अगले 20 साल नहीं छूटने वाले। यह मेरी अपनी एक psychoanalysis थी और यही मेरा काम है। लेकिन ये बात कोई हिंदू विरोधी नहीं थी, ना आशाराम विरोधी थी। मुझे psychoanalysis करके जो समझ में आया वो मैंने कहा, लेकिन फिर पीछे पड़ जाते हैं। तो मैं अपनी चैनल को बिगाड़ना नहीं चाहता, इसलिए डे टू डे अफेयर में मैंने बोलना कम कर दिया। लेकिन ज़रूरत तो है, बोलना तो पड़ेगा। अभी अटल जी और आडवाणी जी दो चुनाव कांग्रेस से हारे। मैं पहला व्यक्ति था जिसने चुनाव से 15 दिन पहले ये जान लिया दोनों समय कि इनका जितना मुश्किल है कांग्रेस जीतेगी। तो ये मेरी psychoanalysis है। मैं चाहे पॉलिटिक्स हो चाहे बिजनेस हो, गहरा इंटरेस्ट लेता हूं और मुझे मालूम है कि इस देश में क्या बोलने का क्या प्रभाव आएगा और कितने वोटों पे क्या प्रभाव आएगा।
तो मैंने कहा इसका मतलब ये नहीं है कि मैं अटल जी को हराना चाहता हूं या कांग्रेस को जिताना चाहता हूं, ऐसा नहीं है। जो मुझे लगता है, जो है वो मैं कह रहा हूं। इसलिए मेहरबानी कर आप इसको एक साइकोएनालिसिस की तरह लेना। हमारी चैनल पे जब भी कमेंट करें स्टैंडर्ड कमेंट करना, स्टैंडर्ड डिस्कशन करना, यहाँ वहाँ की बातें मत करना, बस इतना मेरा आपसे निवेदन है। सो, अब हम इस पूरे एपिसोड की साइकोएनालिसिस प्रारंभ करते हैं। सबसे पहली चर्चा हम adani जी की करेंगे। अब adani जी वर्षों से एक सफल उद्योगपति है और उन्होंने प्रोग्रेस की है और कईयों ने प्रोग्रेस की है, तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन बड़ी बात यह है, प्रमुख सवाल यह है कि पिछले आठ वर्षों में वे 609 नंबर से वर्ल्ड के नंबर दो धनी व्यक्ति हो गए। क्या यह संभव है? यह सबसे पहला सवाल है। तो मैं आपको कह दूं कि हाँ, यह संभव है, लेकिन कब? जब कोई फेसबुक का निर्माण आप कर लें, यदि आप माइक्रोसॉफ्ट और एप्पल हो तो यह संभव है, लेकिन ऐसी कोई प्रोडक्ट adani जी के पास नहीं है। तो फिर यह कमाल कैसे हुआ? तो निश्चित ही सीधी सीधी बात है, थोड़ा गवर्नमेंट का सपोर्ट, एसीसी, अंबुजा सीमेंट जैसी कंपनियों का टेक ओवर वगैरह ने मिलकर 609 से दो नंबर तक पहुंचाने के लिए पूछ दिया। सो अब हम वापस अपने प्रमुख सवाल पर आते हैं और प्रमुख सवाल यही कि जो adani आठ साल पहले 609 नंबर पर थे विश्व में, वे आठ वर्षों में नंबर दो कैसे हुए? तो वे सिर्फ एक कारण से हुए और वो है मार्केट कैपिटलाइजेशन में बढ़ोतरी। ये स्पष्ट समझ लेना सब जने, जो स्टॉक मार्केट समझते हैं वो मार्केट कैपिटलाइजेशन समझते हैं, लेकिन जो नहीं समझते हैं उन्हें मैं सरल भाषा में समझाता हूं। दुनिया में जितने भी धनपति हैं जिनके आप नाम सुनते हैं, चाहे बिल गेट्स हो, चाहे अंबानी हो, चाहे कोई भी हो, तो इन सबके पास जो शेयर है और उनकी मार्केट में जो कीमत है, उसकी जो वैल्यू है वही उनका धन है।
और वही चीज उन्हें धनपतियों की लिस्ट में शामिल करती है। ऐसा नहीं है कि बिल गेट्स के पास या मुकेश अंबानी के पास बैंक बैलेंस है या प्रॉपर्टी है, नहीं, समझ लेना शेयर्स है और उसके भाव है। सो शेयरों के जो भाव बढ़े हैं adani जी के, उनकी कंपनियों के, उस कारण वे नंबर दो पर पहुंचे हैं। ये बात बड़ी स्पष्टतापूर्वक समझ लेना। अब सवाल यह उठता है कि मार्केट में शेयर्स के भाव कैसे तय होते हैं, तो वो कंपनी की वर्किंग, मैनेजमेंट की रेपुटेशन और कंपनी का जो फ्यूचर है उससे शेयर प्राइस तय होती है। ऐसे में सवाल यह उठता है कि क्या adani की कंपनियों की वर्किंग, फ्यूचर वगैरह सब उस लेवल का था जो उन्हें 609 से दो नंबर तक पहुंचा दे? नहीं, और कतई नहीं। फिर सवाल उठता है कि क्या ये प्रोसेस नेचुरल लगती है? तो कतई नहीं लगती। ये बात सभी जने जानते हैं, मेरे कहने से या मेरे नहीं कहने से इस बात की सच्चाई पर फर्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि जो भी शेयर बाजार समझते हैं वो इस बात को जानते हैं। फिर सवाल उठता है, एक अगला सवाल इस पे से उठता है कि क्या शेयरों की प्राइस बढ़ाने में मैनेजमेंट इंटरेस्ट लेता है? तो मैं कहूँगा कि हाँ, ये एक कॉमन प्रैक्टिस है। अपने शेयर की प्राइस को वॉच करना या उसे सपोर्ट करना, ये एक कॉमन प्रैक्टिस है और इससे भी कोई इनकार नहीं कर सकता है। मैं सीधी सीधी सच्चाई बता रहा हूं, ये कॉमन प्रैक्टिस है। शायद टाटा या बिल गेट्स यानी माइक्रोसॉफ्ट ऐसे बहुत कम मैनेजमेंट होंगे जो इन चीज़ों से पूरी तरह से दूर रहते हैं, वरना ये एक कॉमन प्रैक्टिस है। और सच कहूँ तो इसीलिए मैं हमेशा अपना 50% इन्वेस्टमेंट टाटा कंपनीज में रखता हूँ, क्योंकि नेचुरल है, जो कुछ भी है उसमें वो नेचुरल है। अब सवाल ये उठता है, सबके मन में सवाल उठेगा कि यदि मैनेजमेंट सपोर्ट करता है तो उसमें इलीगलिटी क्या है और क्राइम क्या है? ये महत्वपूर्ण सवाल है।
क्योंकि सबके दिमाग में यही है कि फ्रॉड हो गया, गड़बड़ हो गई, घोटाला हो गया, तो ये समझना जरूरी है। मैं वही चीज बता रहा हूं जो कॉमन है। अब इसमें फ्रॉड क्या होता है ये समझ लेना। तो पहला फ्रॉड होता है इनसाइडर ट्रेडिंग। इनसाइडर ट्रेडिंग यानी मैनेजमेंट कोई सेंसिटिव इंफॉर्मेशन दबा के और पहले ट्रेडिंग कर ले, यानी वर्किंग अच्छी है और शेयर खरीद ले, या वर्किंग खराब आने वाली और शेयर बेच दे किसी दूसरे के थ्रू या स्वयं, उसे इनसाइडर ट्रेडिंग कहते हैं। अब इस केस में इनसाइडर ट्रेडिंग का कोई भी केस नहीं बनता है, क्योंकि मैनेजमेंट ने इसमें कमाया नहीं है। इसमें दूसरा क्राइम जो बनता है वो यह है कि बगैर sebi को बताए या फंड्स को यहां से वहां रोटेट कर कर शेयर को सपोर्ट किया गया हो, तो यह क्राइम सिद्ध करने के लिए बड़ी छानबीन करनी पड़ेगी और बड़ी छानबीन करनी पड़ती है। मैं यह बातें इसलिए समझा रहा हूं कि जो शेयर बाजार समझते हैं और अच्छे से समझते हैं वो ये चीज़ें जानते हैं, लेकिन इस समय भारत की 130 करोड़ जनता इस मामले में दिलचस्पी ले रही है और अपने अपने ओपिनियन अपने अपने हिसाब से बना रही है। सो मैं आपको एक क्लैरिटी देने की कोशिश कर रहा हूं। तो लीगल और क्रिमिनल फ्रॉड इस केस में एक जगह दिखता नहीं है और दूसरी जगह पकड़ना और सिद्ध करना आसान नहीं है।
Everything is Psychology by Deep Trivedi is available in English, Hindi, Marathi and Gujarati at all leading bookstores and e-commerce sites.
अब हम थोड़ा सा साइकोलॉजिकली ये समझने की कोशिश करते हैं कि इस पूरे एपिसोड का प्रारंभ कहाँ से और कैसे हुआ होगा। तो निश्चित ही नंबर वन बनने की एम्बिशन इसका प्रारंभिक पॉइंट है और किसी भी उद्योगपति को ऐसी एम्बिशन होना आम बात है और मैं कहूँगा होना भी चाहिए, तो ये कोई क्राइम नहीं है। पर सवाल यह है फिर से कि 609 से 2 नंबर पर कैसे? तो मैंने आपसे पहले भी कहा कि शेयर के भाव बढ़ने से मार्केट कैपिटलाइजेशन बढ़ता है, मेरे शेयर के होल्डिंग की वैल्यू बढ़ती है और इसी चीज ने adani जी को नंबर 2 पर पहुंचाया है।
अब यहां पर एक बात और समझ लेना कि कई कंपनियों में उनकी होल्डिंग स्वयं की 70% से ज़्यादा है और ऐसे में रैंकिंग में बढ़ना बड़ा आसान हो जाता है। यह बातें मैं इसलिए समझा रहा हूं कि टाटा, उनके पास सारी कंपनियों की होल्डिंग कम है, अधिकांश होल्डिंग इंस्टीट्यूशंस, एफआईज या पब्लिक के पास है, इसलिए आपको टाटा टॉप लिस्ट में नहीं दिखते हैं। लेकिन सच यह है कि टाटा कंपनियों से ज़्यादा वर्थ वर्ल्ड में किसी की भी नहीं है, सिर्फ उनकी होल्डिंग कम है और उनकी ज़मीनों का रिवैल्यूएशन नहीं होता, इसलिए किसी को पता नहीं चलता। वरना आज भी वर्ल्ड में और शुरू से वर्ल्ड में नंबर वन अनडिस्प्यूटेड टाटा है। यह सारी बातें मैं आपको इसलिए समझा रहा हूं कि आप पूरा Adani Episode समझ सकें और किसके मन में क्या है और क्या हुआ ये जान सकें। फिर अगला सवाल ये उठता है कि क्या adani जी को गवर्नमेंट का सपोर्ट था? तो इसका सिंपल जवाब है हाँ। ये भी मेरे कहने से सिद्ध नहीं होता, यह बात सीधी और साफ है जो सब जने जानते हैं। फिर सवाल उठता है कि गवर्नमेंट ने किसी व्यक्ति को या किसी इंडस्ट्रियलिस्ट को पहली बार सपोर्ट किया है? तो बिल्कुल भी नहीं। पूरे वर्ल्ड ओवर ये आम बात है। थोड़ा समझना, आज की तारीख में विश्व जो है ना वो इकोनॉमी का है, विकास का है। हथियार भी बनते हैं तो इकोनॉमी के लिए और युद्ध भी होता है तो इकोनॉमी के लिए। और एक बिजनेसमैन जो बिजनेस करता है वो बड़ी रिस्क लेता है, लाखों को रोजगार देता है और बदले में वो गवर्नमेंट से सपोर्ट चाहता है और ये गवर्नमेंट का काम है उन्हें सपोर्ट करना। तो ये एक सिंपल प्रोसेस है, इसमें कुछ भी ज़्यादा कानूनी गैर कानूनी जैसा नहीं होता है। हाँ, कई बार बाउंड्री ज़्यादा लान दी जाती है, कई बार लिमिट में होता है, लेकिन ये कॉमन प्रैक्टिस है। आज हम ये नहीं कह सकते कि रिलायंस को कांग्रेस का सपोर्ट नहीं था या कई इंडस्ट्रियलिस्टों को कांग्रेस का सपोर्ट नहीं था या बीजेपी का सपोर्ट नहीं है, ऐसा नहीं होता है। गवर्नमेंट का ये काम है, क्योंकि जो इंडस्ट्रियलिस्ट, जो उद्योगपति बड़े-बड़े धंधे डालता है उसके भी फेल होने की संभावना वो अपने सिर पर लेकर चलता है, है ना। सो ये एक कॉमन प्रैक्टिस है, इस बात को भी आप लोग समझ लेना। फिर से एक सवाल उठता है, बड़ा सीधा सवाल उठता है कि अब तक हमने जो भी बात की, यदि उसमें कुछ खास बात नहीं है तो फिर यह मामला इतना तुल क्यों पकड़ लिया या यह एपिसोड इतना बड़ा क्यों हो गया? तो उसका भी सीधा साइकोलॉजिकल जवाब दूं तो adani जी की जल्दबाजी। और शेयर बाजार का यह पुराना इतिहास है, नया नहीं है, यह भी समझ लेना कि स्टॉक मार्केट और कंपनी की वर्किंग और कंपनी का फ्यूचर और इसके कॉम्बिनेशन की प्लानिंग करना और मार्केट कैपिटलाइजेशन का खेल खेलना यह आसान नहीं है, फिर भी सब जने बार-बार कोशिश करते हैं। मैं सच कहूं तो इस गेम के आज भी बमुश्किल टोटल 10 के करीब एक्सपर्ट होंगे वर्ल्ड में। यहीं आकर गड़बड़ हो गई। adani जी स्वयं इस खेल के एक्सपर्ट नहीं है और निश्चित उनके पास कोई एक्सपर्ट नहीं था, और जो सपोर्ट कर रहे थे मैं नहीं मानता कि उनको भी यह गेम समझ में आता हो, और यहीं आकर गड़बड़ हो गई। जल्दीबाजी जल्दीबाजी, लेकिन ऐसा जल्दीबाजी का खेल नहीं है। यह एक ऐसा खतरनाक खेल है जिसमें बड़े-बड़े मैनेजमेंट डूब गए विश्व में और भारत में भी, है ना। और के ओसवाल, वीडियोकॉन, जो भी इस खेल में पड़ा और यह खेल नियंत्रण के बाहर गया तो उस कंपनी का नामो निशान मिट गया। व्यवसाय में इतनी जोखिम नहीं है, व्यवसाय की ऊंच नीच खास नहीं है, लेकिन मार्केट कैपिटलाइजेशन का खेल इतना आसान नहीं है। और सच कहूं, एक सिंपल एडवाइस देता हूं कि आप अपने शेयर की रियल प्राइस से 25-30% का पुश देते हैं तो मार्केट डाइजेस्ट कर जाता है, वरना फट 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 बढ़ाने में इन्वेस्टर कमा भी जाते हैं और बेच के भी चले जाते हैं और रह जाते हैं आप अकेले। और इस फील्ड में बड़े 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 तीरंदाज बैठे हैं, वो फंसा ही लेते हैं, वो कमा के चले जाते हैं। और सच कहूं तो जिस तरीके से ये पूरा खेल चल रहा था, मैंने आसपास वाले सबको कहा था कि ये गड़बड़ है और किसी भी दिन 10 लाख करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन इसमें से उड़ जाएगा, और वो उड़ना ही है और उड़ना ही था, क्योंकि यह खेल ऐसा है। जब तक आपकी स्वयं की मास्टरी नहीं है या आपके पास इस खेल को समझने वाला कोई घर का आदमी नहीं है, जरूरत से ज़्यादा इस खेल को नहीं खेलना चाहिए। ये एक सिंपल निवेदन है। अब अगर इस पूरी बात का मैं निचोड़ कहूँ तो अपने हाई एम्बिशन के चक्कर में और जल्दबाजी में, सिर्फ जल्दबाजी में गलत लोगों के हाथ फंसकर और गलत एडवाइस के कारण ये पूरा एपिसोड हुआ। अब सवाल यह उठता है कि इस एपिसोड का नुकसान किसको हुआ? महत्वपूर्ण तो वही है, जो हुआ वो तो हो गया, अब इसका नुकसान किसे हुआ? तो सीधी बात है, सबसे पहला नुकसान अडानी जी को हुआ। नंबर दो से नंबर बीस के नीचे आ गए, दस लाख करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन खत्म हो गया, यानी मिनिमम छः सात लाख करोड़ का उन्हें पर्सनल नुकसान हुआ। तो पहला नुकसान, सबको यह समझना जरूरी है कि पहला नुकसान किसे हुआ और सबसे बड़ा नुकसान किसको हुआ, तो अडानी जी को हुआ। अब हम दूसरे नंबर पे आते हैं कि इसमें इन्वेस्टर्स को क्या लॉस हुआ। तो जो भारत के रिटेल इन्वेस्टर्स हैं उनको कोई बहुत ज़्यादा लॉस नहीं हुआ। शेयरों के भाव फट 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 आठ गुना दस गुना बढ़ गए थे, तो अधिकांश कमा के निकले हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि अडानी जी की कंपनियों में बहुत कम इन्वेस्टर इन्वेस्ट करते थे। अगर ये दस लाख करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन टाटा या बाकी कंपनियों में से उड़ गया होता तो देश में हाहाकार मच जाता। ये बात समझ लेना, क्योंकि उनके शेयर घर घर में हैं। यदि इतना कुछ होने के बाद भी भारत का इन्वेस्टर नहीं रो रहा है तो इसका सीधा मतलब समझ लो कि लॉस रिटेल इन्वेस्टर्स को इतना नहीं हुआ है, या शायद कईयों ने इसमें कमाया ही होगा। यह बात भी समझा इसलिए रहा हूं कि हुआ क्या, यह समझना जरूरी है। हंगामा होना ठीक है, लेकिन किस बात पे होना चाहिए और क्या हो रहा है, इसकी मैं एक स्पष्टता करने की कोशिश कर रहा हूं।
Everything is Psychology by Deep Trivedi is available in English, Hindi, Marathi, and Gujarati at all leading bookstores and e-commerce sites.
अब हम आते हैं lic पे। तो lic ने अडानी कंपनी के शेयरों में करीब तीस बत्तीस हजार करोड़ रुपए इन्वेस्ट किया है और lic का काम ही शेयर में इन्वेस्टमेंट का है। और मेरे ख्याल से आज की तारीख में lic के इन्वेस्टमेंट की वैल्यू पाँच हजार करोड़ कम या बराबरी पे होगी। और शेयर बाजार में लॉस होना और प्रॉफिट होना ये आम बात है। lic के इतिहास में भी ऐसा कभी नहीं हुआ कि हर बार lic कमाए।
सो यह भी कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। अब हम आते हैं बैंक्स पर। तो बैंक्स ने करीब अस्सी हजार करोड़ रुपए का लोन दिया है। अब लोन देना बैंक्स का काम है और कागज अच्छे से चेक करके लोन देना बैंक का कर्तव्य है। अब प्रमुख सवाल यही है कि क्या इस एपिसोड के बाद बैंक ने जो adani की कंपनीज को लोन दिया है वह डूबने के चांस है? तो मुझे नहीं लगता, क्योंकि adani जी के पास काफ़ी असेट्स हैं। हाँ, कैश फ्लो जरूर उनका अफेक्ट होगा, उस पर असर आना चाहिए, लेकिन फिर भी बैंक का पूरा पैसा डूबने की कोई संभावना नहीं है और शायद पूरा या फिर अच्छा खासा पैसा बैंक धीरे धीरे करके रिकवर कर लेगी। यह आज की तारीख की अभी की यह सिचुएशन है। अब हम आते हैं इस पूरे एपिसोड के सबसे बड़े कर्ता धर्ता hindenburg पर। अब एक बात समझना, रिसर्च करना, रिपोर्ट बनाना और उस बनाई रिपोर्ट पर से कमाना, ये उनका बिजनेस है। तो उन्होंने adani की रिपोर्ट बनाई तो इसमें कुछ बुरा नहीं किया। रिपोर्ट बना के कुछ गड़बड़ लगी और शॉर्ट सेल से कमाया तो ये उनका धंधा है। अब थोड़ा सबको समझना जरूरी है कि अल्टीमेटली ये जो इतना बड़ा कॉरपोरेट सेक्टर है, ये कोई चने बेचकर पैसे लेने वाला काम नहीं है। यहाँ पर बहुत बड़े-बड़े काम होते हैं और अधिकांश काम लीगल हैं और वो होते ही हैं और उसी के बेस पर दुनिया ने विकास किया है, बरोबर ना। गवर्नमेंट का और एजेंसीज का काम यह है कि कुछ ज़्यादा गड़बड़ न हो जाए। इन्वेस्टर्स का काम यह है कि सोच समझकर इन्वेस्ट करें। बाकी यह किया वो हुआ, यह सारे इतने बड़े प्रश्न कॉर्पोरेट जगत में नहीं है विश्व के। सो hindenburg ने जो किया वो उनका बिजनेस है। समझाना मैं ये चाह रहा हूं कि चलो, यदि hindenburg क्या चाहकर भी टाटा कंपनी पे या माइक्रोसॉफ्ट पर ऐसी रिपोर्ट बना के शॉर्ट सेल करके कमा सकते थे या उनका मार्केट कैप उड़ा सकते थे? तो बिल्कुल नहीं।
यदि वो टाटा की ऐसी कोई रिपोर्ट बनाते तो पब्लिक विश्वास ही नहीं करती और उल्टा उनकी कंपनी बंद हो जाती है ना। ये फर्क समझ लेना। इसलिए हम hindenburg पर भी उंगली नहीं उठा सकते, यह भी मैं स्पष्ट कह रहा हूं। इस पूरे एपिसोड में उंगलियां उठाना आसान नहीं है, क्योंकि ये नॉर्मल कॉमन प्रैक्टिस है। इतनी बात मैं अच्छे से स्पष्ट करना चाहता हूं। अब हम आते हैं गवर्नमेंट और मोदी जी पर। तो निश्चित ही इस एपिसोड का दोनों को नुकसान हो रहा है, क्योंकि पब्लिक परसेप्शन में यह पूरी तरह से साफ है और कई चीज़ों से साफ है कि गवर्नमेंट का इनको सपोर्ट है। और यह चीज़ भी मेरे कहने से इस्टेब्लिश नहीं हो रही है, यह चीज़ है, किसी से भी पूछ लो। तो उनको नुकसान हो रहा है इस एपिसोड का। समझ लेना मैं क्या कहना चाह रहा हूं। अभी तक की पूरी एनालिसिस करने पर हमको दो जगह नुकसान पक्का नजर आ रहा है। एक, adani जी ने मार्केट कैप खोया, और एक गवर्नमेंट या मोदी जी या जो भी कह ले आप, वो कई लोगों की निगाह में शंका के दायरे में कि इनको सपोर्ट किया। ये दो जनों को नुकसान हो रहा है। अब हम आते हैं विपक्ष पे, rahul gandhi जी पे। तो उनको तो ये मौका मिल गया है ना, तो उनको हंगामा खड़ा करना है, जांच करवानी है, सब गड़बड़ हो गया, लूट गया, देश बर्बाद हो गया, ये पैसा खा गए, वो पैसा खा गए, ये गड़बड़ हो गया, उनको तो करना ही है क्योंकि मौका मिला है, है ना। उनका तो काम है और वे हंगामा अंत तक मचाते रहेंगे और कोशिश करेंगे, बिल्कुल कोशिश करेंगे कि adani का पूरा एपिसोड और बिगड़ जाए, गवर्नमेंट की और बदनामी हो और उन्हें चुनाव जीतने का मौका मिले। अब ये भी नेचुरल है, अभी किसको कहेंगे गलत कर रहा है, ये नेचुरल है। मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूं, गलत सही कुछ भी नहीं है। साइकोलॉजिकली सब जने अपना अपना रोल कर रहे हैं और सारे रोल नेचुरल है, है ना। लेकिन प्रमुख सवाल यही है कि अब आगे होगा क्या, adani जी का क्या होगा, बैंक लोन का क्या होगा, lic का क्या होगा, sebi क्या करेगी, गवर्नमेंट का क्या होगा, विपक्ष को क्या मिलेगा, इंटरनेशनल डेट का क्या होगा, क्या इसका भारत की इकोनॉमी पे या भारत की रेपुटेशन पे फर्क आएगा। यह सारे सवाल महत्वपूर्ण हैं और इन सबके जवाब और इन सबकी psychoanalysis हम अपने नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक इंतजार कीजिए and thank you very much.
Adani episode का अंत क्या होगा ये जानिए मंगलवार 21 फरवरी सुबह 10 बजे सिर्फ deep trivedi के YouTube चैनल पर।
Deep Trivedi एक मशहूर वक्ता और लेखक हैं, जिनकी मनुष्य के जीवन और उसकी साइकोलॉजी पर एक गहरी पकड़ है। मनुष्य जीवन के विभिन्न पहलुओं पर 650 घंटे से भी ज्यादा समय तक वर्कशॉप कंडक्ट करने का रिकॉर्ड उन्हीं के नाम दर्ज है। साथ ही उन्होंने मैं मन हूँ, मैं Krishna हूँ, सब कुछ साइकोलॉजी है, 101 सदाबहार कहानियां, आप और आपका आत्मा तथा तीन आसान स्टेप्स में जीवन को जीतो जैसी कई बेस्ट सेलिंग किताबें भी लिखी हैं। यही नहीं, Bhagavad Gita की साइकोलॉजी पर deep trivedi द्वारा किए गए कार्यों के लिए उन्हें ऑनररी डॉक्टरेट की उपाधि भी प्रदान की गई है।